नमस्कार दोस्तों, Diabetes आजकल एक आम समस्या बन गई है और इसका प्रमुख कारण जीवन शैली व खान पान संबंधी आदतें बिगड़ना है। अच्छी जीवन शैली की आदतें अपनाकर और खान पान में सुधार करके Diabetes को काफी हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। दालों को Diabetes के रोगियों के लिए बहुत लाभदायक माना गया है। हालांकि ऐसा जरूरी नहीं है कि सभी दालें फायदेमंद हो। इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी खास दालों के बारे में बताने वाले हैं जो न सिर्फ रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करती है, बल्कि कई लक्षणों को दूर करने की क्षमता रखती है। तो आइए उन दालों के बारे में जानते हैं। चने की दाल। Diabetes के मरीजों के लिए चना दाल बेहद लाभदायक होती है क्योंकि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स 8 होता है। साथ ही चना दाल में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन और फोलिक एसिड पाया जाता है जो Diabetes के मरीजों के लिए बेहद लाभदायक रहता है। मूंग दाल। मूंग दाल अनेक गुण वाला खाद्य पदार्थ है जो Diabetes के मरीजों को कई आवश्यक पोषक तत्व दे सकता है। यह सिर्फ रक्त शर्करा के स्तर को कम रखने में मदद नहीं करता है, इसके साथ ही इसमें प्रोटीन समेत कई लाभदायक पोषक तत्व पाए जाते हैं। उड़द दाल। Diabetes के मरीज उड़द की दाल को भी अपने आहार में शामिल कर सकते हैं जो रक्त में शर्करा के बढ़ते स्तर को कम रखने में मदद करती है। साथ ही इसमें मौजूद पोषक तत्व हृदय व त्वचा को स्वस्थ रखने में भी मदद करते हैं। छोले का सेवन। छोले सिर्फ स्वादिष्ट ही नहीं, अनेक स्वास्थ्यवर्धक गुणों से भरपूर भी होते हैं। इसका सेवन करना Diabetes के लक्षणों को कम करने में मदद करता है। साथ ही इसमें मौजूद फाइबर Diabetes के कारण होने वाली कब्ज को दूर करने में भी प्रभावी है। राजमा। Diabetes के मरीज अपने आहार में राजमा यानी किडनी बीन्स को भी शामिल कर सकते हैं क्योंकि इसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करते हैं। राजमा में मौजूद फाइबर आपको Diabetes से होने वाले अन्य लक्षणों से छुटकारा दिला सकता है। तो दोस्तों, इस तरह की और सेहत से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।